Uh. Yeah. Uh.
Hello everyone, welcome back. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि जो मैं स्टॉक का सिलेक्शन करता हूँ उसको कैसे करता हूँ नेक्स्ट दिन intraday के लिए। उसमें कुछ अलग-अलग तरीके से भी हम लोग स्टॉक सिलेक्शन करते हैं। न्यूज़ हो गया या आपका वॉच लिस्ट हो गया या तो स्कैनर हो गया। जो मैं फॉलो करता हूँ, मैं क्या करता हूँ कि मैं ज़्यादातर जो मेरा वॉच लिस्ट रहता है, जैसे ये आप देख सकते हो यहाँ पे एफ एंड ओ लिस्ट है। एंड ऑफ द डे मुझे टाइम मिलता है तो मैं इसको यहाँ पे स्कैन करता हूँ और जो मेरा प्रीवियस स्टडी रहता है उसको मैं वहीं पे रखता हूँ। जैसे ये है, अगर इस लेवल पे आया, यहाँ पे होल्ड कर रहा है तो मैं इसको यहाँ पे नेक्स्ट दिन के लिए एक बार ऐड करूँगा। मेरा जो एक वॉच लिस्ट रहता है कि हाँ इसको मैं कल देखूँगा और उसमें मैं लेवल और सब वहाँ पे बना के ही रख देता हूँ। तो नेक्स्ट दिन क्या होगा, जब प्री मार्केट ओपन होगा मैं वहाँ से देख सकूँगा कि हाँ अगर मेरा लेवल यहाँ पे बाई का 2980 है तो मार्केट में ओपन कहाँ पे हो रहा है। अगर 85 हो रहा है तो मैं वेट करूँगा, छोटा सा डिप कोई भी 80 को होल्ड करता है तो मैं वहाँ पे बाय करूँगा। वो एक प्रैक्टिस बन जाता है हमारा। तो ये जो मेरा वॉच लिस्ट है मैं वहाँ से भी यहाँ पे स्टडी करके देखता हूँ कि कोई स्टॉक मुझे मिलता है कि नहीं। सेकंड मेरा जो है Potential Breakout, जो मैंने आप लोगों को वीडियो बना के बताया था, जहाँ पे आपका काफ़ी अच्छा सा रिस्पॉन्स भी आया था कि ये Potential Breakout रहता है, उसका screener मैं यूज़ करता हूँ और उसमें से जो स्टॉक में हाईएस्ट वॉल्यूम रहता है, प्राइस कम यहाँ पे मूव हुआ होता है, मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आप वीडियो ये जाके देख सकते हो, जहाँ पे आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगा और ये screener काफ़ी अच्छा है। फिर तीसरा जो मेरा है, एक मैं अगर मुझे एफ एंड ओ में भी कोई स्टॉक नहीं मिल रहा है, मुझे इसमें भी नहीं मिल रहा है, तो मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं जाके देखता हूँ Inside Bar का। तो आज मैं यहाँ पे आपको बताऊँगा कि Inside Bar जो मेरा यहाँ पे स्कैनर है उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं और उसमें से कैसे स्टॉक देख सकते हैं। बाकी के तो दो आपको पता है, मैं एक मैन्युअली है जो वॉच लिस्ट से देखते हैं, एक Potential Breakout है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। और दोस्तों ये वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो जाए क्योंकि मुझे यहाँ पे कोई भी कट नहीं करना है और मुझे शॉर्ट यानी कि कोई सिलेक्टेड स्टॉक आपको नहीं बताना है, जो रियलिटी है मैं वो आपको बताऊंगा। 20 स्टॉक है यहाँ पे, ये आप कुछ यहाँ पे चेंज कर सकते हो। जैसे ये कैश है तो आप फ्यूचर कर सकते हो, फ्यूचर का तो कैश कर सकते हो, जो भी स्टॉक आपको रहना रहना है, जैसे nifty 50 कर सकते हो, कैश जो भी करना है आप वहाँ से कर सकते हो। जैसे ही रन करोगे यहाँ पे आपको नंबर ऑफ स्टॉक्स मिल जाएंगे। ये आ जाने के बाद आपको क्या करना है कि हाईएस्ट वॉल्यूम लेना है, यानी वॉल्यूम पे क्लिक करोगे हाईएस्ट वॉल्यूम आ जाएगा। ये आने के बाद में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आ, हर एक स्टॉक को ओपन करके देखना है, उसमें से आपको एटलीस्ट 2 या 3 स्टॉक यहाँ से निकालना है।
ज़्यादातर आपको Potential Breakout और मैनुअल से भी मिल जाता है, नहीं तो यहाँ से भी निकाल सकते हैं। जैसे एस बी आई है, ऐसे इसको हम Inside Bar में नहीं काउंट कर सकते, तो हम इसको क्लोज कर देंगे। जो बेस्ट है वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, तो आपको इजीली पता चलेगा। इसको आप अच्छा यहाँ पे कह सकते हो कौन से हिसाब से, Price Action से, पर यहाँ पे Inside Bar के हिसाब से हम इसको नहीं ले सकते। ये मैंने डेली टाइम फ्रेम पे रखा हुआ है, आप इसको intraday करना है तो पंद्रह मिनट में भी आप इसको रख सकते हो। और जो स्टॉक का प्राइस है उसको भी आप आपके हिसाब से कर सकते हो। अगर कोई पेनी स्टॉक ढूंढ रहा है तो उसको वो आप दस रुपये के से भी कर सकते हो कि हाँ ये मुझे स्टॉक यहाँ पे मिलेगा कि नहीं मिलेगा। दिख रहा है कि ये के ऊपर इसका जो क्लोजिंग है, जो बॉडी है उससे यहाँ पे ये वाला कैंडल हम काउंट करते हैं Inside Bar के लिए, उसके अंदर ही यानी कि ये एन आर फोर आप काउंट कर सकते हो। इसको हम पहले यहाँ पे होल्ड रख सकते हैं क्योंकि एक थोड़ा पैटर्न अच्छा दिख रहा है। अगर आगे कोई अच्छा पैटर्न कोई स्टॉक नहीं दिख रहा है तो हम इसको काउंट कर सकते हैं। अगर इससे बेटर मिला तो हम उसको डिलीट कर देंगे। बीस स्टॉक है इस लिस्ट में, तो हम एक एक करके अभी उसको देख रहे हैं। इसको भी हम एक बार होल्ड कर सकते हैं। इसका डेटा कम है और इसको हम होल्ड करेंगे। जुबिलेंट जो जुबिलेंट फूड एक Price Action के हिसाब से काफ़ी अच्छा बैठ रहा है, पर हम इसको यहाँ पे काउंट नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे ये जो दोनों कैंडल है दो जी कैंडल है। हिमाद्री स्पेशलिटी नहीं, ये काफ़ी अच्छा सा ये कंसोलिडेशन हो रहा है। एक दिन ये Breakout या ब्रेकडाउन देगा तो इसको आप रख सकते हो कैश स्टॉक में आपके। हिमाद्री स्पेशलिटी, डीसीबी बैंक, हाँ ये काफ़ी अच्छा सा पैटर्न है जो मैं आपको बता रहा हूँ। जब बेस्ट वाला मुझे ये पसंद है। अगर आप देखोगे मदर बार और उसका जो ये यहाँ पे जो कैंडल बना है Inside Bar काफ़ी बेहतरीन है। इसके ऊपर जैसे ही निकलता है तो इसको हम बाय कर सकते हैं, तो ये स्टॉक डेफिनेटली हमारे लिस्ट में रहेगा। इसको भी हम रख सकते हैं क्योंकि मदर बार इसका साइज़ बहुत बड़ा हुआ है और यहाँ पे अभी भी एक हायर एंड पे क्लोज हो रहा है। इसको लेंगे।
होल्ड कर क्योंकि द प्रीवियस उसके ऊपर यहाँ पे होल्ड कर रहा है। लास्ट एक बार देख लेते डिसाइड करते जो यहाँ पे स्टॉक आ चुके हैं वो करीबन हमें पाँच स्टॉक मिले हैं, इसमें से मुझे तीन स्टॉक लेना है। तो यहाँ पे इसको आर ई सी, ये एच पी सी एल, ओके, तो मैं क्या करूँगा, एक बार आर ये रेन इंडस्ट्री को निकाल दे रहा हूँ। इस, इस दोनों में से एक को लेना है। एक राउंडिंग यहाँ पे टॉप बन चुका है और उसी के आसपास कंसोलिडेट कर रहा है। नेक्स्ट है यहाँ पे R E C. R E C में थोड़ा वीकनेस दिख रहा है तो इसको भी निकाल देते हैं। तो अभी हमारा जो स्टॉक है, अभी हमें मिले हैं तीन stock, H P L, H P L electric, D C B bank and Bharat petroleum. तो ये तीन स्टॉक को हम नेक्स्ट दिन के लिए हम इसको इंट्राडे में रख सकते हैं। तो इसको आपको क्या करना है, ये जो वाइट कैंडल है दो जी, उसके ऊपर हाई पे और लो के नीचे हमें ट्रेड करना है। हाई के ऊपर सस्टेन करता है तो हमारा टारगेट नेक्स्ट 355 रहेगा। सिमिलर यहाँ पे ये कैंडल है जिसका साइज अगर आप देखते हो तो 7 पॉइंट के आसपास बन रहा है। 138 के ऊपर जाएगा 145 टारगेट। एच पी सी एल ये भी काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे एक कैंडल बना है। ज़्यादातर क्या होता है, मदर बार जो रहता है उतना हमारा टारगेट रहता है। तो अगर ये 116 के ऊपर टिक जाता है तो 133 हमारा टारगेट रहेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.